प्यारे बच्चों, आज सुनो हिंदी की पाठे पुष्तक रिमजिम भागदो का एक पाठ पाठ का शीर्षक है भालू ने खेली फुटबॉल सर्दियों का मौसम था सुभा का वक्त चारों और कोहरा ही कोहरा एक शेर का बच्चा हा सिमट कर गोल मटोल बना जामुन के पेड के नीचे सोया हुआ था इधर भालू साहब सैर पर निकल तो आये थे लेकिन पच्चता रहे थे तभी उनकी नजर जामुन के पेड के नीचे पड़ी आखे फैलाई अकल दोडाई अहा फुटबॉल सोचा चलो इससे खेल कर कुछ गर्मी हासिल की जाए आव देखा ना ताव भालू जी ने पैर से उच्छाल दिया शेर के बच्चे को हडबडी में शेर का बच्चा दहाडा और फिर पेड की एक डाल पकड़ ली मगर डाल छूट गई भालू साहब जल्दी ही मामला समझ गए पच्चता है लेकिन अगले हिपपल दोड़ कर फुर्ती से दोनों हाथ बढ़ाए और शेर के बच्चे को लपक लिया अरे ये क्या शेर का बच्चा फिर से उच्छालने के लिए कह रहा था और एक बार फिर भालू दादा ने उच्छाला दो बार तीन बार फिर बार बार यही होने लगा शेर के बच्चे को उच्छने में मजा आ रहा था परन्तु भालू थक कर परिशान हो गया था किस आफ़त में आफ़जा बार अभी बार उच्छालते ही भालू ने घर की और दोड लगाई और खायब हो गया अब की बार शेर का बच्चा ध्राम से जमीन पर आ गया डाल भी तूट गई तभी माली वहां आया और शेर के बच्चे पर बरस पड़ा डाल तोड़ दी पेड़ की प्लाव हर जाना शेर के बच्चे ने कहा जरा ठीक तो हो लूं माली ने कहा ठीक है मैं अभी आता हूं माली के वहां से जाते ही शेर का बच्चा भी 9211 हो लिया उसने सोचा जान बच्ची तो लाखों पाए भालू ने खेली फुटबॉल अभी आपने सुना ये कारिक्रम विशे सेयोजन डॉक्टर मन्जुला माथुर पाच समन्वे डॉक्टर लता पांडे नर्मान संचालन प्रभुदयाल खटर आलेक हरदर्शन सेगल कलाकार नीरज्यादव कीमतियानंद और मुकुल तक्नीकी नियंत्रण पुष्पलताकुमार तक्नीकी समन्वे सतीश लाडे द्वन्यंकन दीपक पांडे नर्मान सहयोग दावुदयाल चत्रुवेदी नर्मान वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुती C.I.E.T.N.C.E.R.T C.I.E.T.